आयुष्मान भारत योजना यह स्वास्थ्य के क्षेत्र का बहुत बड़ा योजना है और पूरे भारत भर में यह योजना लागू है। इसके तहत 10 करोड़ परिवारों को 5 लाख तक का मुफ्त इलाज दिया जाएगा, वो भी हर साल। हर साल परिवार इसमें 5 लाख तक का फी फ्री में इलाज सरकारी और निजी हॉस्पिटल दोनों में करा सकता है। इसके लिए आपको इसके योजना के तहत पात्र होने होंगे। यदि आपने आयुष्मान कार्ड बनवाया नहीं है और आपने अपने राज्य का हेल्थ से जुड़ी योजनाओं का कार्ड बनवाया है तो आप इसके लिए पात्र हैं। ध्यान देंगे, यदि आपने नया कार्ड बनवाया नहीं है और आपने अपना नाम चेक भी नहीं किया है कि इस योजना के तहत आपका नाम है या नहीं, तो आप उसको भी चेक कर सकेंगे। उसकी प्रक्रिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप वहां से पूरी जानकारी ले सकेंगे कि आपने नया तो बनवाया भी बनवाया नहीं है, लेकिन आपका नाम इसमें शामिल हो सकता है, क्योंकि आपने मुख्यमंत्री स्वास्थ्य योजना के तहत स्मार्ट कार्ड बनवाए होंगे तो आप इसके लिए भी पात्र होंगे, आपको नया बनवाने की ज़रूरत नहीं है। अब बात आती है कि नया कैसे बनवाएंगे और यदि किसी का नाम छूट गया है तो उसको कैसे जोड़ेंगे। किसका नाम छूटा है आप ये कैसे चेक करेंगे तो उसको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से नाम किसका किसका जुड़ा है आप पूरा चेक कर सकते हैं। अब बताते हैं नया कैसे बनवाएंगे और नाम कैसे जुड़वाना है। इसके लिए आपको चार आवश्यक डॉक्यूमेंट है, जिसमें स्मार्ट कार्ड जो कि हर राज्य द्वारा बनाया गया है, आधार कार्ड, राशन कार्ड और मोबाइल नंबर। आपको ये चारों देने होंगे और आपको आयुष्मान मित्र के पास जाना होगा, जो कि या लोक सेवा केंद्र हो सकता है या जिला हॉस्पिटल या जितने भी निजी हॉस्पिटल हो, बड़ा होना चाहिए वो हॉस्पिटल। सरकारी हॉस्पिटल में तो ये बनता ही है। ध्यान देंगे, यहाँ पूरा प्रक्रिया दी गई है। कृपया भर्ती के लिए 48 घंटे के भीतर मरीज की स्मार्ट कार्ड से केवाईसी कराकर आयुष्मान कार्ड प्राप्त कर लेवे। देख रहे हैं आप, यदि आपने अपना नाम आयुष्मान कार्ड में दर्ज नहीं करवाया है लेकिन आपने स्मार्ट कार्ड आपके पास उपलब्ध है तो आप इलाज करवा सकते हैं। तथा ब्लॉगिंग हेतु आयुष्मान कार्ड और आधार कार्ड की फोटोकॉपी अपने पास अवश्य रखें। मतलब ये चारों डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होंगे, आप भर्ती होने हैं तो। आप देख सकते हैं ये पूरा ऑफिशियल वेबसाइट है जहां इसके लिए इलाज कराया जा रहा था इस योजना के तहत और नया कार्ड बनाया जा रहा था और नाम भी जोड़ा जा रहा था। यही जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।